दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम आपको जानकारी देंगे मकर राशिफल दिसंबर 2020, मकर राशि वालों का दिसंबर का महीना कैसा जाएगा, आइए जानते हैं। आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, व्यवसाय, करियर, जॉब इत्यादि के बारे में, धन की स्थितियां कैसी रहेंगी, व्यापार की स्थितियां कैसी रहेंगी, इसके बारे में जानेंगे। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि हमारा राशिफल चंद्र राशि के आधार पर होता है। चंद्र राशि यानी कुंडली वाली राशि, उसी राशि के अनुसार आप इस राशिफल को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि यानी कि मून साइन कुंडली वाली राशि पता नहीं है, तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे शिक्षा की। तो शिक्षा की स्थितियों में बहुत सारे बदलाव आएंगे और आपके व्यवहार के कारण भी कुछ बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों यहां पर आपके जीवन में बदलाव जो आप लाना चाहते हैं या बदलाव आएंगे, उसमें आपको बहुत विशेष इस बात का ख्याल रखना है कि कोई भी फैसला लेते हैं अथवा शिक्षा में कोई भी बदलाव करना चाहते हैं तो अपने माता-पिता से, अपने सहयोगियों से, अपने मित्र से अथवा अपने टीचर्स से, शिक्षकों से कहीं ना कहीं विमर्श करें, परामर्श लें, जिससे कि आप अपने शिक्षा में कोई भी फैसला लेना चाहते हैं तो वो सही फैसला हो आपके लिए। इसके लिए अपने शिक्षकों से विमर्श करना अति आवश्यक है आपके लिए। कोई गलतफहमी किसी भी प्रकार की ना बनने दें। अगर ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस से अगर आप कोई भी कार्य करते हैं तो आपको नुकसान हो सकता है। और मकर राशि वाले कुछ इस स्थितियों में ज़्यादा पहुंच जाते हैं कि वो कभी-कभी ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंटली बात करने लगते हैं या ओवर कॉन्फिडेंट बहुत ज़्यादा उनके अंदर हो जाता है, तो उस वजह से परेशानियां उनको फेस करनी पड़ती हैं। अब दोस्तों यहां पर शिक्षा में बदलाव आप करना चाहते हैं तो आपको शिक्षकों के लिए कुछ विशेष, एक तो अपने शिक्षकों के साथ में संबंध अच्छे बनाने चाहिए और उसके साथ में उनके साथ में बहुत ज़्यादा व्यवहार आपको अच्छा करना चाहिए, जिससे कि आपको वो सही सलाह दें। वैसे तो गुरु अपने शिष्य को अच्छी सलाह ही देगा, लेकिन टीचर्स के साथ में अगर संबंध खराब हैं तो उन्हें सुधारने की आवश्यकता है आपको। कोई कोचिंग सेंटर खोलना चाहते हैं उसके लिए भी समय बेहतर रहेगा। देखा जाए तो थोड़ा बहुत 15 दिसंबर से लेकर के 24 दिसंबर तक मानसिक अशांति जरूर रहेगी, तो उससे कहीं ना कहीं बचने के लिए अपने आप को एकांत में, क्योंकि आपका ज़्यादातर देखा जाता है कि आपको अकेला रहना ज़्यादा पसंद होता है, ज़्यादा आप सोशल नहीं होते हैं, लोगों से ज़्यादा बातचीत करना भी उतना पसंद नहीं करते हैं, मतलब आपके दोस्त भी गिने चुने होते हैं, कम दोस्त रखते हैं आप लोग। तो इसलिए आपको दोस्ती जो है आपकी कम है लेकिन बहुत खास है और अच्छे लोग हैं आपकी दोस्ती में। आपको इस बीच में ये चीज़ बहुत काम आएगी कि आप ज़्यादा लोगों से मिलना जुलना नहीं चाहेंगे और ज़्यादा मिलेंगे भी नहीं, तो इस बीच में वो चीज़ें आपके लिए अच्छी होंगी, क्योंकि ज़्यादा मिलेंगे जुलेंगे या ज़्यादा किसी से वाद विवाद होता है तो ऐसे में ये स्थितियां बन जाती हैं कि अगर आप ज़्यादा कम मिलेंगे, ज़्यादा बातचीत नहीं करेंगे, अकेले रहेंगे, एकांत में रहेंगे, तो कुछ स्थितियों में सुधार जरूर देखने को मिलेगा।
जो स्थितियां बिगड़ सकती हैं उन्हें भी आप कहीं ना कहीं कंट्रोल में रख सकते हैं। अगर हम स्वास्थ्य की बात करते हैं तो स्वास्थ्य में थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, स्वास्थ्य परेशानी थोड़ी बहुत हो सकती है। कोई गंभीर रोग चल रहा था तो उसमें कुछ राहत मिल सकती है। अगर हम बात करते हैं आपके शत्रुओं की, तो शत्रु या कानूनी विवाद इत्यादि चल रहा है तो उससे आप कहीं ना कहीं राहत पाएंगे। शत्रु आपके हताश और परेशान होंगे, गुप्त शत्रुओं का कहीं ना कहीं खात्मा होगा। कोई भी अगर कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्य रुका हुआ था तो उसमें भी अब तेजी आएगी। अगर हम धन की स्थितियों के बारे में बात करते हैं तो धन, धन के निवेश के लिए समय बेहतर नहीं है। इसमें अगर कोई निवेश इत्यादि करते हैं तो समय बेहतर नहीं रहेगा और खासकर शेयर मार्केट में पैसा लगाना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। पैतृक संपत्ति के बंटवारे को लेकर के चिंतित हो सकते हैं, परेशानी उसमें भी बढ़ सकती है। पारिवारिक उलझने या पारिवारिक विवाद भी बढ़ता नजर आएगा। खासकर ससुराल पक्ष से भी थोड़ी बहुत मतभेद की स्थितियां बन सकती हैं। अगर हम लव लाइफ की बात करते हैं, मैरिड लाइफ की बात करते हैं, तो इसमें भी स्थितियां काफ़ी सुधरती नजर आएंगी, काफ़ी चीज़ों में बदलाव नजर आ रहे हैं। तो अगर आपको विस्तार से जानना है कि आपके दाम्पत्य जीवन में यानी कि मैरिड लाइफ में, दूसरा आपके लव लाइफ में, रिलेशनशिप में कैसी स्थितियां बनेंगी, उसके लिए आप लव राशिफल देख सकते हैं हमारा दिसंबर का, अपना मकर लव राशिफल दिसंबर 2020 अगर देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से आप देख सकते हैं, क्योंकि वो दूसरा चैनल है जिस पर हम लव राशिफल देते हैं, लव टॉपिक पर बात करते हैं। उस चैनल पर जाइएगा और अपना लव राशिफल देखिएगा। दोस्तों, आपको यहाँ पर कुछ स्थितियों में बड़े बदलाव नजर आएंगे। आप अगर मकान इत्यादि बदलना चाहते हैं, दूसरा मकान खरीदना चाहते हैं, ऑफिस में कुछ परिवर्तन लाना चाहते हैं, ऑफिस में बॉस के साथ में संबंध मधुर करना चाहते हैं, तो उसमें काफ़ी बदलाव आप कर पाएंगे। कोई मकान इत्यादि खरीदने के लिए समय बेहतर रहेगा। लेकिन अगर आप मकान अपने रहने के लिए खरीद रहे हैं, अपने कोई वैसा नहीं है कि आप कहीं निवेश इत्यादि के लिए, क्योंकि निवेश के लिए समय बेहतर नहीं है। अगर कोई ज़मीन इत्यादि खरीदना खरीदना चाहते हैं, निवेश करना चाहते हैं पैसे का, तो उसके लिए समय बेहतर नहीं है। अगर आपको ज़रूरत है, मकान इत्यादि बनाने की सोच रहे थे, खुद रहने के लिए बनाना है, तो पर्सनल अपना घर बनाना चाहते हैं, उसके लिए समय बेहतर रहेगा। वाहन इत्यादि खरीदना चाहते हैं, उसके लिए समय बेहतर रहेगा। और अगर आप देखा जाए तो सट्टा लॉटरी इत्यादि में स्थितियां ज़्यादा खराब रहेंगी, तो सट्टा लॉटरी इत्यादि से बचें। भाग्य का साथ आपको अधिक से अधिक मिलेगा। पार्टनरशिप के व्यापार में थोड़ी बहुत स्थितियां सुधरती नजर आएंगी। देखा जाए तो आपकी चिंता बहुत ज़्यादा, अपनी जिम्मेदारियों का बोझ लगेगा और जिम्मेदारी आपने निभा रखी है। आपके अभी वर्तमान में जिम्मेदारी आपके सर बहुत ज़्यादा है, तो जिम्मेदारियों को निभाने की चिंता आपके साथ में ज़्यादा रहेगी। उस चिंता को ना करते हुए कहीं ना कहीं आपको आध्यात्म की ओर लगना चाहिए, पूजा पाठ में संलग्न होना चाहिए, जिससे कि आपकी स्थितियां सुधर जाएं और पूजा पाठ से आप काफी हद तक अपनी चिंताओं को दूर कर पाएंगे।
आपके लिए स्थितियां भाग्य के लिए भी काफी अच्छी हैं। ससुराल पक्ष से मतभेद रह सकता है। करियर को लेकर देखा जाए तो करियर में अगर ज्वेलरी से संबंधित कार्य करते हैं, व्यापार करते हैं या कपड़ों से संबंधित व्यापार है, खाने पीने से संबंधित व्यापार है तो बहुत अच्छा चलने वाला है। अगर कपड़ों का व्यापार ठप हो चुका था, बुरी तरह परेशान हो गए थे लॉकडाउन की स्थितियों में और अभी तक स्थितियों में परेशान थे, तो अब आपको काफी राहत मिलेगी, काफी परेशानियां दूर होंगी और आय के स्रोत बढ़ते नजर आएंगे। करियर में अगर आप पत्रकार हैं, लेखन से संबंधित कार्य करते हैं, इंटरनेट से संबंधित कार्य करते हैं अथवा डिजिटल मार्केटिंग का काम करते हैं तो उसके लिए भी समय काफी बेहतर रहेगा। और अगर आप वीजा इत्यादि लगाना चाहते थे, वीजा इत्यादि नहीं लग रहा था, तो उसके लिए भी स्थितियां काफी बनती नजर आएंगी। वीजा इत्यादि लग सकता है खास करके 20 दिसंबर से लेकर के 24 दिसंबर के बीच में। ये डेट भी आपके लिए अच्छी है। इसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो निश्चित ही आपके लिए स्थितियां काफी पक्ष में रहेंगी। अगर देखा जाए तो आपके लिए विदेश से संबंधित व्यापार है उसमें भी काफी लाभ देखने को मिलेगा। अगर आप शिक्षक हैं उसके लिए भी काफी अच्छी स्थितियां हैं। अगर आप सरकारी जॉब पाना चाहते हैं तो थोड़ी बहुत चिंता सता सकती है, लेकिन इंटरव्यू इत्यादि अगर होता है, इंटरव्यू में पास होने की गुंजाइश बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, सफलता पाने के योग बढ़ जाते हैं। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ी बहुत स्थितियां सामान्य रहेंगी, ज़्यादा कुछ इत्यादि प्रमोशन इत्यादि की जो चांस बन रहे थे वो भी खत्म हो सकते हैं, प्रमोशन इत्यादि की संभावनाएं कम होने लगेंगी। ऐसा हो सकता है कि आपको किसी अपने के द्वारा कोई विशेष कोई अपना उसके द्वारा कोई धोखा इत्यादि दिया जाए जिस पर आप ज़्यादा विश्वास करें। यहाँ पे मैं कहना चाहूंगा आपको ज़्यादा विश्वास करना भी आपके लिए भारी पड़ सकता है। और देखा जाए तो आप जो आय करेंगे उसको कहीं ना कहीं व्यय भी उतना ही अधिक बढ़ने वाला है। अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए, शौक को पूरा करने के लिए खर्च भी आपके बढ़ते नजर आएंगे। उसके साथ साथ अगर पैसा इत्यादि लेना चाहते हैं, किसी से कर्ज लेना चाहते हैं, लोन पास करवाना चाहते हैं, जमीन पर लोन लेना चाहते हैं, उसके लिए समय बेहतर रहेगा। दोस्तों आपके लिए काफी समय बेहतर है, काफी चीजों में नुकसानदायक भी स्थितियां हैं। अगर इन स्थितियों को देखा जाए तो आपको कहीं ना कहीं इन स्थितियों को सुधारने के लिए एक उपाय बताऊंगा मैं, उस उपाय को कर लीजिएगा। आपको बता दें कि आपके अगर बड़े भाइयों से आपके मतभेद हैं या बड़े भाई से किसी प्रकार का झंझट या विवाद है तो स्थितियां बहुत गंभीर हो सकती हैं और वाद विवाद बढ़ सकता है। कोई तीसरा आपके परिवार में माहौल खराब कर सकता है, परिवार को विखेर सकता है। तो इसलिए कोर्ट कचहरी के झंझट या पुलिस इत्यादि कानूनी कार्रवाई से बचें। ये स्थितियां आपके लिए हैं। उपाय आप कर सकते हैं। उपाय के लिए आपको बता दें, स्थितियां सभी स्थितियां सुधारने के लिए आप महामृत्युंजय मंत्र की एक माला रुद्राक्ष की माला से जप कर सकते हैं अथवा नवार्ण मंत्र की माँ भगवती का नवार्ण मंत्र का जप कर सकते हैं, एक माला या 21 माला, जितना आपकी श्रद्धा अनुसार आप जितना कर सकें, 21 माला, एक माला, 5 माला, 11 माला आप नवार्ण मंत्र की भी जप कर सकते हैं कमलगट्टा की माला से या रुद्राक्ष की माला से। इससे आपको लाभ होगा और आपके जीवन में चल रही परेशानियां काफ़ी हद तक दूर होंगी और आपका दिसंबर का महीना काफ़ी अच्छा जाएगा। खासकर अगर बीजा इत्यादि लगाना चाहते हैं तो उसके लिए समय बेहतर नजर आ रहा है। तो अगर विदेश में रहकर कार्य भी करते हैं तो उसमें भी आपको कहीं ना कहीं स्थितियां, जो परेशानियां चल रही थी, उन परेशानियों से आप निकल सकते हैं। दोस्तों, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाएँ। और अगर आप Instagram और Facebook यूज करते हैं, वहाँ पर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहाँ से आप हमें फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।